देखो जैसे हम लोग कॉम्बिनेशन के बारे में जानते हैं और कॉम्बिनेशन के क्वेश्चन को करने का एक फार्मूला होता है एनसीआर। जैसे मान लो हमारे पास अगर ये ऐसे A B C D E पांच अलग-अलग एलिमेंट्स हैं, है ना, और मान लीजिए हमें थ्री सेलेक्ट करने हैं। अगर हमें थ्री सेलेक्ट करने हैं तो नंबर ऑफ वेज क्या हो जाएंगे, फाइव सी थ्री, है ना। पांच अलग-अलग चीजें हैं, उनमें से मान लो मैं थ्री का सिलेक्शन करना है तो नंबर ऑफ वेज कितना हो जाएगा बोलो, फाइव सी थ्री हो जाएगा, ठीक है। तो एक्चुअली ये जो एनसीआर का फार्मूला है ये तब लगा सकते हैं जब एन अलग-अलग चीजें दी जाएं, एन अलग-अलग चीजें दी जाएं और उनमें से हमें आर चीजों का सिलेक्शन करना हो तो हम एनसीआर का फार्मूला हमेशा लगा सकते हैं। लेकिन अगर मान लो जैसे हमें ए ए बी सी डी मान लो ये पांच चीजें दी गई, इनमें से दो एक जैसी सी, और हमसे कहा गया कि थ्री का सिलेक्शन करिए। देखो अभी हम लोगों ने यही क्वेश्चन किया था और उसमें हमने क्या किया था, तीन को लेकर के नंबर ऑफ वर्ड्स बनाए थे। तो एक्चुअली वो सवाल अरेंजमेंट का था, लेकिन वहां पर हमने सिलेक्शन भी किया था। तो कुल मिला के ये सवाल अभी मैं पिछले क्वेश्चन में कर चुका हूं, लेकिन फिर से आपको बता रहा हूं एक बार, देखो ध्यान दो क्यों। जैसे जब चीजें अलग-अलग होती हैं और आपको सिलेक्शन करना होता है तो आप एनसीआर का फार्मूला लगा देते हैं। लेकिन जब चीजें अलग-अलग नहीं है, दो एक है, तीन एक है, चार एक है, और उनमें से अगर हमें सिलेक्शन करना हो तो एनसीआर नहीं लगा सकते। अब यहां पर अगर आपने फाइव सी थ्री किया तो क्वेश्चन गलत हो जाएगा। देखो फिर वही केस बनाए, एक केस तो ये बनाए कि मान लो दो ए ले लिए और बी सी डी में से कोई एक ले लिया, है ना, तो दोनों ए ले लिए, बी सी डी में से कोई एक ले लिया तो थ्री सी वन, तो देखो इसका आंसर तीन आ गया, है ना, ये भी हम कर चुके हैं। दूसरा तरीका देखो क्या है कि हम तीनों अलग अलग लें, जैसे दो एक जैसी हैं और एक अलग है। जब हमने दो ए लिए और बी सी डी में से कोई एक लिया, इसका मतलब दो चीजें एक जैसी एक अलग, तो जो एक अलग है वो तीन में से ली गई थ्री सी वन। अब मान लो अगर हम चारों चीजें अलग अलग हैं, तो मैंने क्या बताया था, मान लो ए बी सी डी चार चीजें हैं, इन चार में से मान लीजिए कोई हमने तीन ले ली तो क्या हो जाएगा फोर सी थ्री, और इसकी वैल्यू कितनी हो जाएगी फोर। तो हमारा जो टोटल आंसर हो गया वो थ्री प्लस फोर क्या हो गया सेवन। यहाँ हमें सिर्फ सिलेक्शन करना है, अरेंजमेंट नहीं करना। जब हमें वर्ड्स बनाने थे तो हमने अरेंजमेंट किया था, तो इसमें तीन चीज़ों को फिर हमने मल्टीप्लाई भी किया था, और इसी प्रकार देखो चार चीज़ों को फिर हमने मल्टीप्लाई भी किया था।
है ना। तो यहाँ पर हमें सिर्फ सिलेक्शन करना है। तो सिलेक्शन के दो केस बन गए, दो चीज़ें एक जैसी एक अलग, तो जो एक अलग है वो तीन में से आई, तो तीन तरीके। फिर देखो चारों चीज़ें अलग अलग ले ली, उसमें से तीन ले ली, तो फोर सी थ्री मतलब फोर, तो फोर प्लस थ्री आपस में ऐड कर दिया और आ गया ना और, या तो ऐसा होगा या ऐसा होगा, तो आंसर कितना हो गया, सेवन हो गया। देखो अब यही क्वेश्चन हम ऐसे भी कर सकते हैं, तो कैसे, जैसे मान लो हमें कुछ चीज़ें दी जाएं, मान लो हमें ए ए ए बी बी और सी डी ई, मान लो हमें ये चीज़ें दी जाएं। कितनी चीज़ें हैं, तीन दो पाँच तीन आठ, मान लो हमें आठ चीज़ें दी जाएं और हमसे कहा जाए कि चार का सिलेक्शन करो। मान लो इनमें से हमें, है ना, we have to select four things, मान लो इनमें से हमें चार चीज़ें सेलेक्ट करनी है, चार चीज़ें सेलेक्ट। देखो हमारे क्या हो गए, number of selections, number of selections क्या हो जाएगा, देखो ये हो जाएगा कोफिशिएंट ऑफ एक्स की पावर फोर इन, है ना। देखो तीन दो पाँच तीन आठ, आठ चीज़ें हैं और इनमें से चार चीज़ों का सिलेक्शन करना है, तो हमें सिलेक्शन करना है चार चीज़ों का, तो नंबर ऑफ सिलेक्शन क्या हो जाएगा, कोफिशिएंट ऑफ एक्स की पावर फोर इन। देखो तीन चीज़ें एक जैसी, तो x की पावर जीरो, x की पावर वन, x की पावर टू, x की पावर थ्री। दो चीज़ें एक जैसी, x की पावर जीरो, x की पावर वन, x की पावर टू। देखो c अपने आप में अकेला, तो x की पावर जीरो, x की पावर वन। D अपने आप में अकेला, x की पावर जीरो, x की पावर वन। E अपने आप में अकेला, x की पावर जीरो, x की पावर वन। तो इस तरह से हम सिलेक्शन का ये कॉन्सेप्ट बना सकते हैं। ध्यान दो, देखो तीन चीज़ें एक जैसी है ना, तो x की पावर जीरो से लेकर थ्री तक जाना है। दो चीज़ें एक जैसी हैं, x की पावर जीरो से लेकर टू तक जाना है। ये एक है तो जीरो वन, ये भी एक है तो जीरो वन, और ये भी एक है तो जीरो वन। ध्यान दो, ठीक है। तो देखो जैसे हम जब अरेंजमेंट कर रहे थे तब भी इस तरीके का फार्मूला था, लेकिन उसमें फैक्टोरियल थे। जैसे यही सवाल अगर अरेंजमेंट का होता, जैसे मान लो अगर हमें अरेंजमेंट करना होता, नंबर ऑफ अरेंजमेंट्स, है ना, ऑफ फोर थिंग्स, मान लो हमें चार चीज़ों का अरेंजमेंट करना होता तो क्या होता, तो यही होता, कैसे देखो, कोफिशिएंट ऑफ एक्स की power four, coefficient of x की पावर फोर इन दो कैसे, फोर फैक्टोरियल, ये चार चीज़ें हैं, तो zero upon zero factorial, one upon one factorial, two upon two factorial, three upon three factorial, एक केस। फिर देखो zero upon zero factorial, one upon one factorial, टू अपॉन टू फैक्टोरियल, और देखो यहाँ पर zero upon zero factorial, one upon one factorial, एक केस, एक केस, एक केस, तो तीन केस है ना, तो पावर थ्री भी कर सकते हैं, एक ही बात है। ये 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 तीन केस होगा ना, तो सीधे पावर थ्री भी कर सकते हैं। तो अगर हमें अरेंजमेंट करना होता तो हम यहाँ पर ये कॉन्सेप्ट लगाते हैं, कोफिशिएंट ऑफ एक्स की पावर फोर इन फोर फैक्टोरियल, और सबके नीचे देखो फैक्टोरियल लगा देते हैं, है ना। तो मतलब कॉम्बिनेशन और परमुटेशन का ये कॉन्सेप्ट हम लगा सकते हैं उन सवालों में जहां कुछ चीज़ें एक जैसी हों और उनमें से कुछ को लेना हो, है ना। अब जैसे यहां पर हमें कुछ चीज़ों को लेना है, सबको ले लेना, कोई भी चार चीज़ें लेनी है, है ना, कोई भी चार चीज़ें हमें देखो यहाँ पर लेनी है, इस बात को ध्यान दो, ठीक है। अच्छा, अब देखो जैसे यहां पर ध्यान दो जरा कि अरेंजमेंट का फार्मूला पहले ही बता चुका मैं आपको, दोबारा फिर मैंने बता दिया, और सिलेक्शन का देखो ये फार्मूला। अब जैसे मान लो इस सवाल को हमने अभी ऐसे अलग-अलग केस बना के किया तब भी हो गया। अब हम इसी क्वेश्चन को उसी कोफिशिएंट वाले मेथड से करते तो क्या होता है ना। जैसे मान लो हमें यहां पर तीन चीजें सेलेक्ट करनी, मान लो ए ए बी सी डी, पांच में से तीन का सिलेक्शन करना है। मान लो पांच में से हमें तीन का सिलेक्शन करना है मान लो, तो क्या होता देखो कोफिशिएंट ऑफ एक्स की पावर थ्री इन, है ना, दो किसमें, ये दो चीजें एक जैसी हैं, तो x की पावर जीरो, x की पावर वन, x की पावर टू, ये अपने आप में अकेला है, x की पावर जीरो, x की पावर वन, ये भी अकेला है, x की पावर जीरो, x की पावर वन, और ये भी अकेला है, x की पावर जीरो, x की पावर वन। ऐसे देखो ये क्या है, one plus x plus x square, ये one plus x, one plus x, one plus x, तो हम वन प्लस एक्स की पावर थ्री भी कर सकते हैं, है ना। देखो ये भी वन प्लस एक्स, देखो one plus x plus x square, अब इसमें a cube plus b cube का फार्मूला लगाओ तो a cube plus b cube plus three a b three a b square, ऐसा। हमें क्या चाहिए, x की पावर थ्री का कोफिशिएंट चाहिए। देखो x की पावर थ्री, ये इससे मल्टीप्लाई करोगे तब मिलेगा, फिर देखो ये इससे मल्टीप्लाई करोगे तो थ्री मिलेगा, और ये इससे मल्टीप्लाई करोगे तो x की पावर थ्री मिलेगा, है ना। वन इससे करोगे तब मिलेगा, x इससे करोगे तब मिलेगा, एक्स स्क्वायर इससे करोगे तब मिलेगा। तो क्या हुआ, सेवन एक्स की पावर थ्री। तो देखो कोफिशिएंट क्या हो गया, कोफिशिएंट हमारे पास आ गया सेवन। यही हमारे क्वेश्चन का देखो फाइनल आंसर आ गया।
तो हमें पाँच में से तीन चीज़ों का सिलेक्शन करना था, तो हमें x की पावर थ्री का कोफिशिएंट चाहिए था। तो x की पावर थ्री का कोफिशिएंट चाहिए था, तो दो चीज़ें हैं, इसको ऐसे किया, एक है इसको ऐसे किया, ये भी एक है इसको ऐसे किया, ये भी एक है इसको ऐसे किया। तो देखो हमने इस क्वेश्चन को एक और तरीके से, इस शॉर्टकट तरीके से भी क्वेश्चन कर दिया। हालांकि ये तरीका हर जगह आसान नहीं पड़ते हैं, कहीं कहीं पर इनसे सवाल और लंबे हो जाते हैं। तो केसेस वाला मेथड भी अपने आप में एक अच्छा मेथड है। हालांकि जब हमने परमुटेशन वाला सवाल अभी किया था, वर्ड्स बनाने वाला, तो वहाँ पर ये चीज़ें भी हमने की थी, उसमें कॉम्बिनेशन अपने आप ही शामिल था। तो पहले हमने सिलेक्शन किया था और उसको परमुटेशन किया था, है ना। तो एनसीआर का फार्मूला तभी लगाते हैं जब चीज़ें अलग-अलग हों। जब चीज़ें एक जैसी होती हैं तो फिर हमें इस मेथड से सिलेक्शन का क्वेश्चन करना होता है। तो ये तरीके हमें धीरे-धीरे करके दिमाग में बैठाने हैं। लिखो जरा बच्चों ध्यान से पहले इसको जरा।